हेलो दोस्तों, मैं यामिन दसाड़िया, आपका होस्ट, आपका मेरे चैनल पे स्वागत करता हूँ। आज का video है how to add a logo in a existing video. जो हमारे पास ऑलरेडी video है वो video में हमें कैसे logo, हमारी ऑर्गेनाइजेशन का logo, हमारे स्कूल का logo या हमारे बिजनेस का logo add कैसे करते हैं, वो हम आज की video में सीखेंगे। तो video स्टार्ट करने से पहले please like, share and subscribe my channel. So कोई भी video में logo add करने के लिए आपको इस एंड्रॉयड एप्लीकेशन जिसका नाम है kinemaster, उसको यूज़ करना होगा। So how to use, let's see. आपको इस तरह होम स्क्रीन दिखेगी एप्लीकेशन की। वहाँ पे आपको ये प्लस साइन का जो सिंबल दिख रहा है वो प्लस साइन पे क्लिक करना है। फिर आपको जो रेशो में video चाहिए, लैंडस्केप मोड में चाहिए तो सिक्सटीन रेशो नाइन का रेशो ले लीजिए, पोर्ट्रेट में चाहिए तो नाइन रेशो सिक्सटीन का ले लीजिए, या स्क्वायर में चाहिए तो वन रेशो वन का रेशो आप सिलेक्ट कर सकते हो। लेकिन मोस्टली video सिक्सटीन रेशो नाइन में ही रहते हैं, इसलिए हम video सिक्सटीन रेशो नाइन का सिलेक्ट करेंगे। फिर इस तरह की स्क्रीन आपको दिखाई देगी। अब ये स्क्रीन में ज़्यादा कुछ करना नहीं है, हमारे सारे फंक्शन ये सर्कल के अंदर ही हमें मिल जाएंगे। ओके, हमें जो जो फंक्शन यूज़ करने हैं वो सभी के सभी फंक्शन हमें ये सर्कल से ही मिलेंगे। ओके, सो हमें पहले तो हमारा जो एग्जिस्टिंग video है वो सिलेक्ट करना है। तो वो कहाँ से सिलेक्ट करेंगे, तो आप सभी को यहाँ पे मीडिया का फोल्डर दिख रहा है। Yes, on your right there is a folder name is media. वहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपकी गैलरी या आपके फ़ोन में जो जो वीडियोस, फ़ोटोज़, स्क्रीनशॉट अवेलेबल है वो सभी दिखाई देंगे। तो आपको क्या करना है, आपको आपका एग्जिस्टिंग video जो फोल्डर में है वो फोल्डर से वो video सिलेक्ट करना है। फॉर एग्जांपल मेरा video इस डाउनलोड फोल्डर में है, तो मैं डाउनलोड फोल्डर में वो video सिलेक्ट करूँगा। video सिलेक्ट करने के बाद यहाँ राइट साइड कॉर्नर में आप ओके क्लिक कीजिए। ओके, सो ये आपका एग्जिस्टिंग video आ जाएगा। और फिर आपको video के स्टार्टिंग में जाना है। आप स्क्रॉल करके video के स्टार्टिंग में जा सकते हैं, या लेफ्ट हैंड कॉर्नर पे आपको एक छोटा सा एरो जैसा दिख रहा है, उसके ऊपर आप क्लिक कीजिए तो डायरेक्टली आप स्टार्ट ऑफ द video में पहुंच जाएंगे। अब बारी आती है logo add करने की। तो इसके लिए आपको पहले डिसाइड करना होगा कि आपको कहाँ से logo add करना है, मतलब video के कौन से टाइम ड्यूरेशन से आपको वो logo शो करना है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ स्टार्टिंग में logo शो कर नहीं सकता और logo शो करके कुछ मतलब भी नहीं है। So for that I have to drag this timeline to this particular position.
सो, अब यहाँ पे जैसे ही मेरा video स्टार्ट होता है, मुझे यहाँ से logo add करना है। तो ये logo कैसे add करेंगे, तो आपको यहाँ पे एक लेयर करके ऑप्शन दिख रहा है। On my right there is a option called layer, आपको जस्ट उस पर क्लिक करना है। वहाँ पे डिफरेंट ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि आप हैंड राइटिंग add कर सकते हो, उसके अंदर टेक्स्ट add कर सकते हो, इफ़ेक्ट्स add कर सकते हो, लेकिन हमारे काम का ऑप्शन सिर्फ एक ही है, वो है मीडिया। मीडिया पे क्लिक कीजिए। अब आपको जो logo सिलेक्ट करना है, फॉर एग्जांपल मुझे मेरी ऑर्गेनाइजेशन का logo सिलेक्ट करना है, तो मैं वो logo को सिलेक्ट करूँगा स्क्रीनशॉट में जाके। आपको ये logo दिख गया। अब आप बोलेंगे ये logo तो बीच में आ रहा है, तो आप देख सकते हो ये logo को आप रिसाइज कर सकते हो, छोटा बड़ा आपको जैसा logo रखना है वैसा रख सकते हो। अब रिसाइज करने के बाद आप क्या कर सकते हो, उसको आप अपनी मनचाही जगह पे प्लेस कर सकते हो। राइट कॉर्नर में करना है राइट कॉर्नर में प्लेस करो, नीचे करना है नीचे करो, डाई करना है डाई करो, बाय करना है बाय करो, ऊपर नीचे आगे पीछे जहाँ चाहे आप वो logo सेट कर सकते हो। सो मैंने यहाँ पे राइट साइड उसे सेट कर दिया है। फिर आपको वापस से यहाँ पे राइट में जो ऑप्शन दिख रहा है वहाँ पे ओके करना है, तो ये आपका logo add हो जाएगा। लेकिन अगर आप video को प्ले करेंगे,
हेलो बच्चा party, how are you all? Welcome back to the channel.
So जैसे कि आपने देखा कुछ ही सेकंड के लिए वो logo था, क्योंकि अगर आप यहाँ पे नीचे टाइमलाइन पे देखोगे तो वो logo सिर्फ इतने सेकंड के लिए ही है। तो अब हम ये logo को स्ट्रेच करेंगे। सो हम स्ट्रेच कैसे करेंगे? सो हमें वो नीचे टाइमलाइन वाले logo पे क्लिक करना है और वहाँ पे logo स्ट्रेच करना है। जितना आपका video या जहाँ तक आपको वो logo दिखाना है वहाँ तक आपको वो logo स्ट्रेच करना है। ओके, सो फॉर एग्जांपल मुझे एंड तक logo दिखाना है तो मैं ये logo को एंड तक स्ट्रेच करूँगा। Is it clear? पहले आपको आपकी मीडिया फाइल सेलेक्ट करनी है। मीडिया फाइल सेलेक्ट करने के बाद आपको जो भी logo video में add करना है वो logo सिलेक्ट करना है, उसका एग्जैक्ट टाइम ड्यूरेशन आपको पता करना है कि कहाँ से logo add करना है और कहाँ तक add करना है, और जहाँ तक add करना है वहाँ तक आप logo को स्ट्रेच कर दीजिए। अब जैसे कि आप देख सकते हो कि अब ये टाइमलाइन ख़त्म होने वाली है, तो कहाँ तक video जाएगा, यहाँ तक मुझे logo स्ट्रेच करना है। तो ये logo आप यहाँ तक स्ट्रेच कर सकते हो या एंड तक स्ट्रेच कर सकते हो। अब फॉर एग्जांपल अब आपको logo ज़्यादा स्ट्रेच नहीं करना, आपको यहाँ तक ही स्ट्रेच करना है, तो यहाँ पे logo पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे ट्रिम का ऑप्शन आ जाएगा। तो trim to right of the play head, ये जो रेड कलर की बार दिख रही है जिसको हम कर्सर, टाइमलाइन या प्ले हेड बोलते हैं, उसके राइट साइड का पार्ट पूरा ट्रिम हो जाएगा। एज यू कैन सी वो पार्ट ट्रिम हो गया। सो, इस तरह आप कोई भी video में आपके गिवन ऑर्गेनाइजेशन का logo add कर सकते हैं। Is it clear? सो एक बार फिर से स्टार्टिंग से देखते हैं क्या क्या किया हमने। फर्स्ट मीडिया में जाके हमारा video सिलेक्ट किया। video सिलेक्ट करने के बाद ओके किया। ओके करने के बाद हमने क्या किया, video के स्टार्टिंग में गए। video के स्टार्टिंग में जाने के बाद हमने हमारे प्ले हेड को वो पोजीशन पे लाए जहाँ से हमें logo add करना है। अब वो कर्सर या प्ले हेड हमारे वो टाइम पे आ चुका है जहाँ से हमें logo add करना है। फिर हमने लेयर्स पे क्लिक किया, लेयर्स में मीडिया सेलेक्ट की, मीडिया में जो हमारा डिज़ायर्ड logo था वो सिलेक्ट किया, वो logo को रिसाइज किया। छोटा बड़ा करने के बाद हमने उसकी पोजीशन डिसाइड की कि थ्रू आउट द video वो logo कहाँ रहेगा। तो मैंने राइट कॉर्नर डिसाइड किया। राइट कॉर्नर डिसाइड करने के बाद हमने वो logo को हमारे video के हिसाब से स्ट्रेच किया। हमारा video जितना बड़ा होगा उतना हमें वो logo स्ट्रेच करना होगा। सो फॉर एग्जांपल हमने ये logo को एंड तक स्ट्रेच कर दिया। सो एंड तक स्ट्रेच करने के बाद आप देख सकते हो ये logo आपको थ्रू आउट द video दिखाई देगा।
अब फाइनली आपको ये video एक्सपोर्ट करना है। अब एक्सपोर्ट कैसे करेंगे? सो राइट हैंड कॉर्नर में आपको एक एग्जिट का logo दिखाई दे रहा है यहाँ पे, वो logo पे क्लिक कीजिए। अब आपका video सिलेक्ट कीजिए। अब ये video सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो ये सेकंड ऑप्शन है शेयर का, वो शेयर के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है, आपको रिजोल्यूशन जो है आपको 720 पिक्सल एचडी रखना है, फ्रेम रेट 25 रखना है और एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे आपका video पूरा एक्सपोर्ट होने के बाद गैलरी में सेव हो जाएगा और आप वहां से वो video को कहीं पे भी शेयर कर सकते हैं।
ओके, आई होप आप सभी को ये video समझ में आया होगा और अगर आपको ये video पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपका दोस्त और होस्ट यामिन दसाड़िया आपको फिर मिलूँगा अगले video में। Thank you.